के मुख्यमंत्री कहते हैं, हमारे दिल्ली पुलिस के सिपाही, हमारे दिल्ली पुलिस के अधिकारी जो उनकी सुरक्षा भी करते हैं, उनके मंत्रियों की भी सुरक्षा करते हैं, दिल्ली का मुख्यमंत्री कहते हैं कि दिल्ली पुलिस के ठुल्ले।
To chair.
अगर ऐसा कोई शब्द का प्रयोग करेगा तो क्या कोई आईपीएस ऑफिसर उसके अंदर में काम कर सकता है? क्या हम उसको अधिकार दे सकते हैं दिल्ली पुलिस को संभालने के लिए? ये हमारे दिल्ली में सबसे पहले विधानसभा का चुनाव हुआ उन्नीस सौ तिरानवे में, और उसके बाद से जब तक केजरीवाल जी मुख्यमंत्री नहीं बने तब तक कभी किसी सरकार ने शिकायत नहीं करी। हमारे यहां पर बीजेपी की सरकार रही तो ऊपर कांग्रेस की सरकार, और हमारी दिल्ली में कांग्रेस की सरकार होती थी, ऊपर हमारे अटल बिहारी वाजपेयी जी की बीजेपी की सरकार होती थी, मगर आपस में कभी कोई नहीं लड़। ये पहली बार 2014 के बाद हुआ कि दिल्ली के मुख्यमंत्री जो अपने झूठे वायदे करके पूरे नहीं कर पाए, वो अपनी विफलता के कारण में एलजी को दोष देते हैं, प्रधानमंत्री को दोष देते हैं, और उन्होंने आज तक कोई काम नहीं किया। उन्होंने कहा था मैं 500 स्कूल बनाऊंगा, एक भी स्कूल नहीं बनाया। और वो कहते थे 50 कॉलेज बनाऊंगा, एक भी कॉलेज नहीं बनाया। और उन्होंने कहा था 20 हॉस्पिटल बनाऊंगा, एक भी हॉस्पिटल नहीं बनाया। तो जब भी चुनाव आता है तो बड़ा बड़ा वो वायदा करते हैं, मैं अपना बिजली दे दूंगा, पानी दे दूंगा, तब कोई उनको ऑफिसर नहीं रोकता, तब हमारे उपराज्यपाल उनको नहीं रोकते। मगर जब वो काम नहीं कर पाते तब वो उपराज्यपाल का, प्रधानमंत्री जी का बहाना लेते हैं। तो आज तो ये हालत हो गई है कि आज इनकी सारी सरकारी जेल में है, क्योंकि घोटालों में इतना कमा लिया है कि अब तिहाड़ जेल को ही अपना पार्टी का कार्यालय बना लिया है। सारे मंत्री जेल जा रहे हैं। मैं अध्यक्ष जी इस बिल का समर्थन कर रहा हूं और यहां पर जितने गठबंधन के लोग बैठे हैं उनसे भी कहना चाहता हूं कि ये अगर आप जो इसको अधिकार देने की बात कर रहे हैं ना, अगर इसको अधिकार मिल गया तो अभी इसने पीछे एक हमारे दिल्ली में फीडबैक यूनिट बनाया था और वो फीडबैक यूनिट में हमारे एलजी ऑफिस का, सभी सांसदों का, सभी बीजेपी के विधायक का, आईएएस आईपीएस ऑफिसर का इसने फोन को अपना टैप करना शुरू कर दिया था। अगर ये जो गठबंधन के लोग बैठे हैं, अगर आप उनको अधिकार दे देंगे तो आपके सारे फोन भी केजरीवाल टैप करेगा, फिर आपको अपना चिंता होगी। इसलिए मैं ये बिल का समर्थन कर रहा हूं और आखिर में दो लाइन बोलकर अपनी बात को समाप्त करता हूं कि अन्ना आंदोलन के वो महान असूल वो सारे यमुना में बह गए और रामलीला मैदान से निकलकर सरजी आज केवल अपने विज्ञापन में सिमट कर रह गए। ये केवल विज्ञापन की सरकार है। तेरह हजार करोड़ रुपए के विज्ञापन से ये सरकार चल रही है और कोई कारण नहीं है। इसलिए मैं सभी सदन का मैं हाथ जोड़कर कहूंगा कि इस बिल का समर्थन करें। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद।